Hello friends, welcome to our YouTube channel Current Study Centre. Friends, आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप लोग अपने ट्रिपल सी का जो कि जो भी बच्चे एग्ज़ाम दिए रहते हैं तो उसका आप लोगों को रिजल्ट देखने में प्रॉब्लम आता है और सर्टिफिकेट डाउनलोड करने में प्रॉब्लम आता है। तो मैं आज की इस वीडियो में आप लोगों को यही चीज़ बताने वाला हूँ कैसे आप लोग अपना रिजल्ट देख सकते हैं और सर्टिफिकेट डाउनलोड कर सकते हैं। और सर्टिफिकेट भी डाउनलोड करने का मैं प्रोसेस बताऊँगा आप लोगों को। लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों को इसमें बताऊंगा कि आप लोग रिजल्ट कैसे चेक करेंगे। आप लोग कि, कितने बच्चों के रिजल्ट के पास भी होते हैं, फेल हो जाते हैं, पता नहीं चलता है उनको कि हम अपना रिजल्ट देखें कैसे। तो फाइनली मैं आज की इस वीडियो में आप लोगों को वही चीज़ बताने वाला हूँ। इस और इससे पहले मैं आप लोग बता दूँ कि मैं इस आपका प्रोसेस बता चुका हूँ कि एडमिट कार्ड कैसे ट्रिपल सी का डाउनलोड किया जाता है। तो अब इस वीडियो में आप लोग बताने जा रहा हूँ कि ट्रिपल सी का आप लोग एडमिट जो कि जो रिजल्ट होता है उसका रिजल्ट को कैसे देख सकते हैं आप लोग। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग से छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लोग को अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक कीजिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और मैं इस कला इस चैनल पे माध्यम से आप लोगों को ट्रिपल सी की तैयारी, बेहतरीन तैयारी करने के लिए आप लोगों के लिए मैं क्लासेस भी प्रोवाइड कराया करता हूँ, क्योंकि ट्रिपल सी का प्रीवियस ईयर ही रहते हैं क्वेश्चन पूछेगा। मैं खुद ट्रिपल सी एग्ज़ाम पास किया हुआ कैंडिडेट हूँ, तो मुझे मेरे को मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस के आधार पे ही मैं अपना उस क्वेश्चन देता हूँ कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं ट्रिपल सी में, कहाँ से पूछे जाते हैं। तो मैं आप लोगों को वही क्वेश्चन देता हूँ जो एग्जाम में आने के चांसेस है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो देखना ना भूलिए ट्रिपल सी का, अगर आप भी सोच रहे हैं एग्जाम देने का। तो चलिए सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब देखिए, सबसे पहले आप लोग अपने क्रोम ब्राउजर में आना है। क्रोम ब्राउजर में आने के बाद यहाँ पर ट्रिपल सी टाइप कर देना है। जैसे ही आप लोग ट्रिपल सी सर्च मारिएगा, आप लोगों के सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा और इसमें जो सेकेंड लिंक देखा दिखाई दे रहा है आप लोग के देख सकते हैं यहाँ पे student information and enrolment system in NIELIT दिखाई दे रहा है ना आप लोग को। इस पर क्लिक करना है क्योंकि ट्रिपल सी का एग्जाम नाइलेट के ही थ्रू कंडक्ट करवाया जाता है, ठीक है। तो आप लोगों के सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा खुल के। तो इस इसमें बस थोड़ा सा सर्वर का प्रॉब्लम रहता है, जो कि साइट नेटवर्क प्रॉब्लम रहता है जो कि, तो आप लोग को उसका उतना कोई इशू नहीं है। अगर आप लोग का एडमिट कार्ड रिलीज होता है तो एडमिट कार्ड के नोटिफिकेशन का सेक्शन में आप लोगों को देखिए दिसंबर में जो कि ये एडमिट कार्ड अगर रिजल्ट होगा तो आप लोग को इसमें नोटिफिकेशन में सेक्शन में ओपन होगा आप लोगों का। अगर आप लोग का रिजल्ट जो कि पब्लिश होगा तो रिजल्ट का नोटिफिकेशन देखिए इसमें आता है, देख सकते हैं आप लोग। ये जो जा रहा है ना स्क्रॉल डाउन होते हुए आप लोग का इसमें दिखाता है कि कौन सा रिजल्ट आया, किस मंथ का, किस ईयर का। देखिए बीबीसी का रिजल्ट सब पब्लिश हुआ है तो सब अभी दिखा रहे हैं सब सितंबर का। इसमें भी ट्रिपल सी का भी रिजल्ट पब्लिश होगा तो उसमें भी दिखा देंगे सब, ठीक है। लेकिन आप लोग यहाँ ना देखकर डायरेक्टली अपना चेक करना चाहें आप लोग तो आप लोग डायरेक्ट आप लोग को सिंपली इस वेबसाइट पे आ जाना है। इस वेबसाइट में आने के बाद यहाँ पर नीचे जाइएगा जब तो आप लोग को एक ऑप्शन दिखाई देगा। देखिए यहाँ पे कुछ बहुत सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं कि रीजनल सेंटर्स दिखाई दे रहा है, सर्च इंस्टीट्यूट दिखाई दे रहा है, search application number, certificate course दिखाई दे रहा है, उसके बाद से लिस्ट ऑफ जो भी दिखाई दे रहा है उसको अपनी अप्लाई ऑनलाइन, अगर ट्रिपल सी के लिए आप अपना ऑनलाइन करना चाहते हैं तो आप लोग यहीं से ऑनलाइन भी कर लीजिएगा। ऑनलाइन करने का आप लोग कमेंट कीजिएगा, अगर आप लोग को फुल प्रोसेस जानना होगा तो मैं वीडियो पे एक बना दूंगा कि कैसे आप लोग ट्रिपल सी ऑनलाइन कर सकते हैं। उसके बाद से ट्रेनिंग जो, जो कि होता है इन कंटेंट। उसके बाद से देखिए यहाँ पे एडमिट कार्ड डाउनलोड करना हो तो इसी वेबसाइट पर आकर आप लोग यहाँ से क्लिक करके और एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं आप लोग। और उसके बाद अगर व्यू रिजल्ट आप लोग को रिजल्ट देखना हो तो आप लोग रिजल्ट के लिए इस सेक्शन पर क्लिक कीजिएगा, ठीक है। और रिजल्ट डा-, डाउनलोड करने के बाद अगर आप लोगों को सर्टिफिकेट डाउनलोड करना हो तो आप ये सर्टिफिकेट डाउनलोड पे क्लिक कीजिएगा, जो नीचे ऑप्शन दिखाई दे रहा है। लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों को रिजल्ट ही दिखा दे रहा हूँ कि रिजल्ट आप लोग कैसे अपना देख सकते हैं। सिंपली आप लोग व्यू रिजल्ट पे क्लिक करेंगे, जैसे ही व्यू रिजल्ट पे क्लिक करेंगे तो आगे कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा, बहुत सारा इसमें नोटिफिकेशन आएगा, देख सकते हैं आप लोग। लेकिन इसमें आप लोगों को सबसे ऊपर जाना है और उस, उसमें आने के बाद से आईटी देखिए, आईटी यहाँ पर दिखा रहा है ना प्रोग्राम्स करके, उसमें आप लोगों को दो नंबर पे आप लोग को दिखेगा कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट्स। देखिए यहाँ पे दिखाई दे रहा है कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट्स दिखाई दे रहा है ट्रिपल सी। आप लोग को इस लिंक पे क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक कीजिएगा आप लोग के सामने कुछ ऐसा ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ से आप लोग तीन तरीके से अपना एडमिट कार्ड है जो कि सॉरी आप लोग रिजल्ट अपना डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए पहला तरीका आप लोग अपने रोल नंबर से सर्च करके रिजल्ट डाउनलोड कर सकते हैं। दूसरा तरीका आप अपने कैंडिडेट नेम से सर्च करके डि-, डि-, अपना रिजल्ट डाउनलोड कर सकते हैं अगर रोल नंबर नहीं पता है आप लोग को। तीसरा अगर आप लोगों को एप्लीकेशन नंबर भी आप लोगों के पास है तो उससे भी आप लोग अपना रिजल्ट देख सकते हैं। तो चलिए मैं अपना रोल नंबर का ही थ्रू से ही एप्लीकेशन देखना चाहता हूँ, रिजल्ट देखना चाहता हूँ। और देखिए यहाँ पे आप लोग को कुछ फॉर्म फिलअप करने का ऑप्शन दिखाई देगा। जैसे कि आप लोगों को यहाँ पे दिखाई दे रहा है फर्स्ट में एग्जामिनेशन ईयर की किस ईयर में आप लोगों ने एग्जाम दिया है उस ईयर को सेलेक्ट करना है। मैंने 2023 में दिया था, 2023 सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। अब उसके बाद से आप लोग का आगे आएगा कि एग्जामिनेशन नेम, एग्जामिनेशन नेम का मतलब होता है कि आप लोग का किस मंथ में एग्ज़ाम हुआ था, ठीक है। उसमें आप लोग को एग्जामिनेशन नेम डालना है, ना कि आप लोग को वो डालना है कि जिस मंथ में आप लोगों ने एग्ज़ाम को जो अब ट्रिपल सी का फॉर्म भरा था, ठीक है। आप लोग को वो यहाँ पे सेलेक्ट नहीं करना है, आप लोग को सिलेक्ट यहाँ पे ये करना है, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे बच्चों का कन्फ्यूजन रहता है कि मैं एग्जामिनेशन नेम में क्या डालूँ। कई बच्चे डाल देते हैं मंथ में, जो जिस मंथ में अपना एग्जाम जो कि ट्रिपल सी के लिए फॉर्म अप्लाई किया तो वो मंथ डाल देते हैं, लेकिन आप लोग को वो मंथ यहाँ पे नहीं डालना है। आप लोग का जिस मंथ में एग्जाम हुआ है उस मंथ को चूज़ करना है। तो मैं देखिए नवंबर में एग्जाम देता तो नवंबर को चूज कर लिया हूँ, क्योंकि जिस मंथ में आप लोग का एग्जाम रहेगा उसी मंथ में चूज कीजिएगा। और उसके बाद से आप लोग यहाँ पर रोल नंबर अपना डाल दीजिएगा। रोल नंबर डालने के बाद से देखिए मैं रोल नंबर डाल दिया। रोल नंबर डालने के बाद से आप लोग अपने यहाँ डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कीजिएगा और डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करके कैप्चर को फिल कीजिएगा। और कैप्चर को फिल करने के बाद से यहाँ पे व्यू रिजल्ट जो दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करने हैं आप लोग को। चलिए मैं फटाफट सारा कुछ फिल करके और व्यू रिजल्ट पे क्लिक क्लिक करेंगे।
व्यू रिजल्ट पे करता हूँ।
आप लोग के सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा जो कि आप लोग का व्यू रिजल्ट दिखा देगा, रिजल्ट पब्लिश हुआ कि पास हुए कि फेल हुए कि क्या हुए, ठीक है।
तो देखिए सबसे पहले आप लोग को यहाँ पे इन्फॉर्मेशन देगा, आप लोगों का नेम दे देगा, आप लोगों का फादर नेम दे देगा, मदर नेम दे देगा, ठीक है। उसके बाद से आप लोग का रोल नंबर दे देगा। उसके बाद से एग्जाम, देखिए एग्जाम नेम में आप लोग का किस मंथ में एग्जाम दिए थे वो दे देगा। उसके बाद से आप लोग का डेट ऑफ एग्जाम, किस डेट को आप लोग का एग्जाम हुआ था वो दे देगा डिटेल्स आप लोग का। जैसे कि मेरा चौबीस नवंबर को एग्जाम हुआ था, देखिए चौबीस नवंबर यहाँ पर दे दिया है। एग्जामिनेशन सेंटर के दे, देकर दे देगा कहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर सेंटर और ट्रिपल सी जो कि डायरेक्ट जो कि नंबर डायरेक्ट मेरा था, तो डायरेक्ट हुआ था, किसी इंस्टीट्यूट के थ्रू मैंने नहीं किया था, डायरेक्ट ही था तो डायरेक्ट दे देगा। उसके बाद रिजल्ट स्टेटस में आप लोग को नीचे देखना है। देखिए सिंपली रिजल्ट स्टेटस में देखना है आप लोग का। देखिए result in grade, grade D से पास किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर मतलब कि रिजल्ट पास है, मतलब इस ट्रिपल सी देखिए पास है एग्जाम में, तो देखिए यहाँ पर पास और ग्रीन लाइन शो कर रहा है, देख सकते हैं आप लोग, पास दिखाई दे रहा है ना आप लोगों को, तो पास हो गया है। और रिजल्ट पब्लिश डेट पंद्रह दिसंबर को ये रिजल्ट पब्लिश हुआ है, पंद्रह दिसंबर दो हज़ार तेईस को रिजल्ट ये पब्लिश हुआ है, देख सकते हैं। और नीचे सारा कुछ डिटेल्स दे देता है, ठीक है, देख सकते हैं आप लोग यहाँ से देखिए सारा कुछ नीचे रिजल्ट डिटेल्स दे देता है। यहाँ पे देख सकते, दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को। देखिए इसमें अगर आप लोगों को पचहत्तर परसेंट से लेकर चौरासी परसेंट के बीच में लाइएगा ना अगर, तो आप लोग को ए ग्रेड मिलेगा, ठीक है। और अगर और अगर आप लोग चौहत्तर परसेंट से पैंसठ परसेंट के बीच में लाते हैं तो बी ग्रेड मिलेगा, और चौंसठ परसेंट से लेकर के पचपन परसेंट के बीच में लाते हैं तो सी ग्रेड मिलेगा, और पचास से लेके चौवन के बीच में लाते हैं तो आप लोग को डी ग्रेड मिलेगा, और अगर पचास से आप लोग का नीचे मार्क्स है तो आप लोग फेल हो जाएंगे, ठीक है। तो इस बात का आप लोग ध्यान रखिएगा, आप लोग फेल हो जाएंगे। तो मैं आप लोगों को बताया इस पूरे इसमें वीडियो के माध्यम से कि आप लोग अपना ट्रिपल सी का रिजल्ट कैसे देख सकते हैं। अगर आप लोग को इस वीडियो में कोई डाउट लगा हो या फिर कोई चीज़ की परेशानी आया हो तो उसमें आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अपने ट्रिपल सी बेहतर तैयारी के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं इस चैनल पर ट्रिपल सी का क्वेश्चन का अपलोड किया करता हूँ, डेली क्लासेस कराया करता हूँ मैं इस चैनल पर। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ट्रिपल सी क्लास देखना ना भूलिए। और इस चैनल पर मैं आप लोग को बता दूँ किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम्स की कोई भी नोटिफिकेशन आ गई, कोई भी भर्ती आ गई नहीं, या फिर किसी भी एग्जाम एग्जाम का एडमिट कार्ड आ गया या रिजल्ट आ गया, मैं सारा कुछ डिटेल्स इस पर पब्लिश करता रहता हूँ प्रॉपर टाइम टू टाइम। तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा। चलिए वीडियो कहीं पे एंड करते हुए, thanks for watching.